नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे इस नए वीडियो पे एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि employment exchange में आप जो रजिस्ट्रेशन करते हैं उस रजिस्ट्रेशन को आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही कैसे रिन्यू करेंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना। और दोस्तों, अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट कर लीजिए। इसी तरह की यूज़फुल वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहती है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, आपको अपने मोबाइल में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद अब यहाँ पर आपको सर्च करना है employment exchange एचपी। जैसे दोस्तों आप सर्च करेंगे तो आपके सामने पहले नंबर पर ही ये वाली वेबसाइट आ जाएगी। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस वेबसाइट को आपको अपने क्रोम ब्राउज़र में ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ये वेबसाइट जो है वो इस तरह से ओपन हो जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर आपको थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे आपके सामने online renewal का ऑप्शन आ जाएगा। आपको इस वाले ऑप्शन में क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे अब आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी जो डिटेल्स है वो यहाँ पर डाल देनी है। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। तो डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पर सिलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट आ जाएंगे। आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक्सचेंज सेलेक्ट करना है। जो भी आपका employment exchange है वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। तो जो भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको पुराने वाले सर्टिफिकेट में आपको देखने को मिल जाएगा। उस रजिस्ट्रेशन नंबर को यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। डेट ऑफ बर्थ जो है वो आपको यहाँ पर कैलेंडर से यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे के साइड में ये जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पर सेम टू सेम यहाँ पर फिलअप कर देना है। जैसे आप सारी डिटेल्स जैसे दोस्तों सारी डिटेल्स आप यहाँ पर डाल देंगे, उसके बाद यहाँ पर आपको गेट डिटेल्स के ऊपर क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं अपनी सारी डिटेल्स यहाँ पर डाल देता हूँ, उसके बाद आगे आपको बताता हूँ। जैसे दोस्तों आप गेट डिटेल्स के ऊपर क्लिक करेंगे अब आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आपकी जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। अब यहाँ पर आपको नीचे के साइड में स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पर मेरा जो सर्टिफिकेट है वो पहले से रिन्यू है। मैंने आपको बताने के लिए ये वीडियो बनाया था कि आप यहाँ पर अपना जो सर्टिफिकेट है उसे कैसे रिन्यू कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरा जो सर्टिफिकेट है पहले से रिन्यू है। यदि आपका सर्टिफिकेट यहाँ पर रिन्यू नहीं होगा तो आपको यहाँ पर रिन्यू करने का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ से बहुत ही आसानी से अपना जो सर्टिफिकेट है उसे रिन्यू कर सकते हैं। जैसे दोस्तों आपका जो सर्टिफिकेट है रिन्यू हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट renewal मंथ जो है वो देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक्सेप्ट देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से जो आप यहाँ पर अपना जो employment exchange का जो रजिस्ट्रेशन है उसे बहुत ही आसानी से रिन्यू कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से।